Welcome back friends, ये हमारी वीडियो नंबर 51 सी प्रोग्रामिंग सीरीज़ के लिए। और प्रीवियस कुछ वीडियोस से हम डिस्कस कर रहे थे 2 dimensional array या सिंपली matrix को। और इस वीडियो में हम एक प्रोग्राम क्रिएट करने वाले हैं जिसमें हम matrix के हर एक एलिमेंट का या हर एक डेटा का factorial हम यहाँ पे निकालेंगे। तो इसका डायरेक्टली प्रोग्राम हम लोग यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं factorial. तो सिंपल सा है, हम यहाँ पे factorial कैलकुलेट करेंगे, factorial of each element of a matrix. तो सिंपल सा ये प्रोग्राम हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने प्रोग्राम कोड के अंदर हमने इंक्लूड करना होता है हमारी हेडर फाइल stdio.h को, जिसकी मदद से हम printf एंड scanf का यूज़ करते हैं। देन हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है किसी भी प्रोग्राम का वो होगा इंट मेन। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे एक फंक्शन को भी क्रिएट करूँगा जो कि हमको factorial कैलकुलेट करके देगा। तो ये जो फंक्शन है ये एक नंबर भी एक्सेप्ट करेगा, तो इसके लिए हम एक वेरिएबल यहाँ पे ले लेते हैं एंड इसकी कोडिंग हम फिर करेंगे। तो इसके बाद हमारा जो मेन फंक्शन है यानी कि int main and int main के बाद हमारा प्रोग्राम कोड जो है वो एक्चुअल में स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले तो हमने एक matrix यहाँ पे लेनी है। तो मैं एक थ्री बाई थ्री की एक matrix यहाँ पे ले लेता हूँ और इसके एलिमेंट भी यहाँ पे इनिशलाइज कर देता हूँ। तो इनिशलाइज करने का तरीका आपने प्रीवियस वीडियोस में भी समझा होगा और यहाँ पे भी हम डायरेक्टली इसको इनिशलाइज कर देते हैं। तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे वैल्यूज़ दे देता हूँ, जो भी आप वैल्यूज़ यहाँ पे देना चाहें आप इनको चेंज भी कर सकते हैं। तो ये हमने एलिमेंट यहाँ पे दे दिए, टोटल नाइन एलिमेंट, और ये जो एलिमेंट है डायरेक्टली इसमें सेव हो जाएगा। और ये ऑलरेडी हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, तो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो पूरी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो सिंपली एरे हमने यहाँ पे ले ली और इस एरे को रन करने के लिए, क्योंकि हम नेस्टेड लूप का यूज़ करेंगे तो हमको दो वेरिएबल्स की भी यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो ये तो सिंपल सा हमने matrix को डिक्लेयर किया। तो अब हम यहाँ पे लूप को स्टार्ट करते हैं, यानी कि सबसे पहले एक आई लूप जो कि रो को यहाँ पे रिप्रेजेंट करने वाला है, तो लेस देन थ्री तक इसको हम रन करेंगे, यानी कि इसकी वैल्यू ज़ीरो वन एंड टू यहाँ पे चलेगी, and then I plus plus. And इसके अंदर जो हमारा दूसरा यहाँ पे लूप होगा जो कि कॉलम को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पे जे इक्वल्स टू ज़ीरो से लेकर j is less than three तक and finally j plus plus. तो इसके अंदर जितने भी हमारे एलिमेंट हैं डायरेक्टली उसको हम प्रिंटफ के अंदर यहाँ पे डालेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ परसेंट डी एंड ये विजुअलाइज इसको हम और अच्छे से यहाँ पे करें, इसके लिए टैब डिफरेंस या और इसके बाद सिंपली factorial जो फंक्शन हमारा है उसको हम कॉल करेंगे एंड इसमें जो वैल्यू हम पास करेंगे वो होगा सिंपली आई एन जे, यानी कि हमारा जो रो एंड कॉलम है। तो यहाँ से हर एक वैल्यू जो है वो फंक्शन को हम पास करेंगे और वो फंक्शन हमको रिटर्न करेगा उस नंबर का factorial. तो factorial रिटर्न होगा और डायरेक्टली वो प्रिंट भी यहाँ पे हो जाएगा। एंड देन रीडेबिलिटी को और अच्छे से बढ़ाने के लिए सिंपली हम यहाँ पे एक न्यू लाइन भी दे देते हैं। तो ये तो सिंपल सा हमने लॉजिक यहाँ पे बनाया। तो कोड को कंप्लीट करने के लिए रिटर्न ज़ीरो भी हमने दे दिया।
तो अब सिंपल सा हमने यहाँ पे जो है factorial कैलकुलेट करना है। तो factorial के लिए भी सबसे पहले तो एक लूप के लिए हमको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी और फाइनली factorial के लिए एक मैं यहाँ पे वेरिएबल लेता हूँ जिसमें इनिशलाइज मैंने यहाँ पे कर दिया वन। अब देखिए factorial आपको शायद ऑलरेडी पता हो, फॉर एग्जांपल अगर फोर हमारे पास है तो फोर का यहाँ पे जो factorial होता है वो होता है simply four multiply by three multiply by आपका टू, तो four into three into two into one. तो इसका सिंपल सा इस तरीके से हम factorial निकालते हैं किसी भी नंबर का, यानी कि उस नंबर से हम वन तक सभी नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं और मल्टीप्लिकेशन है तो इसको अगर हम रिवर्स ऑर्डर में भी मल्टीप्लाई करें यानी कि वन टू फोर तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो four into three twelve and then two, तो सिंपली ये हो गया ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से अगर हम फाइव factorial यहाँ पे करेंगे तो फाइव factorial हमारा होगा five multiply by four then into two then into one, तो इसका सिंपली हमारा आंसर आएगा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी यहाँ पे। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि हम factorial किस तरीके से यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। तो इसी को अब हम यहाँ पे निकालेंगे आपका लूप की मदद से। तो for I equals to one से इसको हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, then i is less than equals to x तक इसको हम चलाएंगे, यानी कि जो नंबर हमको यहाँ पे मिलेगा, एंड then simple आपका आई प्लस प्लस आ जाएगा। एंड इसके बाद हमको factorial कैलकुलेट करना है, तो factorial इक्वल्स टू या f equals to f multiply by जो हमारा यहाँ पे लूप की वैल्यू है या सिंपली आई हम यहाँ पे लिखेंगे। तो सिंपल सा है, एफ के अंदर आपका factorial कैलकुलेट हो गया एंड then simply हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे आपका factorial को। तो I hope आपको समझ में आया होगा, काफ़ी बेसिक सा एक कोड था। तो इसको अब हम यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं। तो एग्जीक्यूट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए सिंपल सा है, वन का factorial वन ही होता है, टू का factorial हो गया टू, देन आपका थ्री का factorial सिक्स, then four का factorial five, six, seven, eight and ये नंबर आपका बढ़ता ही जाएगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हम एक matrix या 2D array के एलिमेंट्स का factorial यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 51। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर 52।